प्रेरना भी थी, प्रोग्षाहन भी था और एक प्रकार से सत्य मार्ग को पुरस्कृत भी किया गया था आदरने सभापती जी, पिछले दो ढ़ाई दिन में इस चर्चा में करीब सत्तर मान्य सांसदों ने अपने विचार रखे हैं इस चर्चा को सम्रद बनाने के लिए राश्पती महोदाया के अभी भाषन को व्यक्षाईद करने में आप सभी मान्य सांसदों ने जो योगदान दिया है, इसके लिए मैं आप सब का भी आफ़ार बेक्ता करना आदर्या सभापती जी भारत की आजहादी के इतिहास में हमारी सांसदिये लोक्तांतिक यात्रा में बहुत दशकों के बाद देश की जनता ने एक सरकार को तीसरी बार देश की सेवा करने आखाएं साथ साल के बाद ये हुआ है कि दस साल के बाद कोई एक सरकार फिर से उसकी वापत सी हुई है और मैं जानता हूँ कि भारत के लोक्तंत्र की छे दसक के बाद आई हुई गटना असामान ये गटना है और कुछ लोग जान बुश करके उससे अपना मूँ फेर करके बैठे रहे कुछ लोगों को समझ नहीं आया और जिनको समझ आया उन्होंने हो अल्ला उस तुशा में किया कि ताकि देश की जनता की इस विवेक बुद्धी पर देश की जनता के इस महत्वपून निर्णे पर कैसे चाया कर दी जाए कैसे उसको ब्लक आउट किया जाए इसकी कोशिश हुई लेकिन मैं पिछले दो दिन से देख रहा हूं कि आखिर तक पराजय भी स्विकार हो रहा है और दबे मन से कम मन से विजय भी स्विकार हो रहा है आदेरे सहाती जी कॉंग्रेस के हमारे कुछ साथियों को मैं रजय से धन्यवात करना चाहता हूं क्योंकि नतीज़ आये तब से हमारे एक साथी की तरफ से मैं देख रहा था उनकी पाइट्टून को समर्खन तो नहीं करते थे लिए कि आखेले जिन्दा रहे के दोड़ रहते और मैं कहता हूं वो जो कहते थे उनके मूँ में गीश सक कर और यह मैं क्यों कह रहा हूं क्योंकि उन्होंने बार बार ढोल पिता था एक तिहाई सरकार इससे बड़ा सत्य क्या हो सकता है कि हमारे दस साल हुए है बीस और बाकी है एक तिहाई हुआ है एक तिहाई हुआ है दो तिहाई बाठी और इसलिए उनकी भविशमानी को लिए मैं उनके मूँ में गीश सकता हूं आदेनिय सभाबती जी दस वर्सों के अखंड एक निष्ट अभीरत सेवा भाव से की हुए कार्य को देश की जनता ने जी भरकर के समर्थन दिया है आदेनिय सभाबती जी इस चुनाओं में देश वास्वा की विवेग बुद्धी पर गर्व होता है क्योंकि उन्होंने प्रापय गंडा को परास्त कर दिया है देश की जनता ने परफॉर्मंस को प्राथ्विक का दिया है भ्रम की राजनीती को देश वास्यों ने ठुकराया है और वरोसी की राजनीती पर विजय की महौर लेगा है आदेनिया सभाबते की सम्मिधान के 75 वे वर्ष में हम प्रवेश कर रहे हैं इस सदन के लिए भी ये पढ़ाव विशेस है क्योंकि इसे भी 35 सा हुए है और इसलिए एक सुहग सहियोग है आदेनिया सभाबती जी मेरे जैसे बहुत लोग है इस देश के सारवजेने जीवन में जिनके परिवान में कोई गाउं का सरपंज भी नहीं रहा है गाउं का प्रधान भी नहीं रहा है राजनिती से कोई सरोकार नहीं रहा है लेकिन आज अनेक महत्वकों पदों पर पहुँच करके देश की सेवा करता हुए और उसका कारण बाबा साब आमबेड करने जो संभिधान दिया है उसने हम जैसे लोगों आउसर दिया और मेरे जैसे अनेक लोग है जिनको बाबा साब आमबेड कर द्वारा दिये गए संभिधान के कारण यहां तक आने का आउसर मिला है और जन्ता जनार्दन ने उत्पर महर लगाई तीसरी बार आने का मुगा में गया संभिधान हमारे लिए यह कोई आर्टिकल्स का कमपाइलेशन मात्र नहीं थे हमारे लिए उसका स्पिरिट भी और उसके शब्द भी बहुत मुल्यवान है और हमारा मानना है कि किसी भी सरकार के लिए कार्यकलापों में हमारा संभिधान लाइट हाउस का काम करता है दिशा दर्शक का काम करता है हमारा मारदर संभिधान आदेनिय सभापते जी मुझे आद है मैंने जब लोकसभाम है हमारी सरकार के तरफ से कहा गया कि हम 26 नमंबर को संभिधान दिवस के रुपत बनाएगी तो मैं हराम हूँ जो आज संभिधान की प्रत लेकर के कूदते रहते हैं दुनिया में लहराते रहते हैं उन लोगों ने विरोद किया था 26 जनवरी तो है तो संभिधान दिवस प्रोण आए है और आज संभिधान दिवस के मादण से आज संभिधान दिवस के मादण से देश के स्कूल कॉलेटिज में सम्विधान की भावना की सम्विधान की रत्रा में क्या भूमिका रही है देश के जर्मान में महापुरुष होने हैं सम्विधान की निर्मार में इन कारों से कुछ चीज़ों को छोड़ने का निरने किया इसके विशह में हमारे स्कूल कॉलेटिज में विस्तार से चर्था हो निबन्दस्परदाये हो चर्चा सबाये हो एक व्यापक रूप से सम्विधान के प्रती आस्ता का भाव जगे और सम्विधान के प्रती समझ भिक्सित हो देश वाचियों के लिए आने वाला पूरा कालखन सम्विदान हमारी सर्चे बड़ी प्रेणा रहे इसके लिए हम कोशिश करते रहे हैं और अब जब 75 बर्स में प्रवेश कर रहे हैं तो हमने इसे एक जन उत्सव के रुप में राष्ट व्यापी सो बनाने का रहे हैं और इसे देश के कौने कौने में सम्विधान की भावना को सम्विधान के किसे को मकसद है उसके विशे में भी देश को आउगत कराने का प्यास है आदनिय सभावतेजी देश की जनता ने हमें इसरी बार जो आउसर दिया है वो आउसर विखसिद भारत आत्म निर्भर भारत इस यात्रा को मजबूती देने के लिए इस संकल्प को सिद्धी तक ले जाने के लिए हमें देश के कोटी कोटी जनों ने आशिरवाद दिये आदेनिया सभापती जी ये चुना दस वर्ष की सिद्धियों पर तो मौर है ही लेकिन ये चुना भविश्य के संकल्पों के लिए भी देश की जनता ने हमें चुना क्योंकि देश की जनता का एक मत्र भरोसा हम पर होने के कारण आने वाले सपनों को संकल्पों को सीद्धियों के लिए हमें आउसर दिया आदे ने सभावति देश की जनता है देश ने पिछले दस वर्षों में हमारे देश की अर्थ लवस्ता को दस नंबर से पांट नंबर पर पहुंचाने में सभावता प्राई है और जैसे जैसे नंबर निकरता की सिद्धी के दर पहुंचता है एक की तरफ पहुंचता है तो चुनौतियां भी बढ़ती है और कोरोना के कठीन कालखन के बावजुद संगर्श की वैश्विक परिश्यों के बावजुद के तनाओ के बातावरं के बावजुद में हम अमारे देश की अर्थ बवस्ता को दस नंबर से आज विश्व में पाँच नंबर पर पुर्टाने में चलाए इस बार देश की जनता ने हमें पाँच नंबर से तीन नंबर की एकनोमिक पर पहुचाने के लिए जनादेश दिया है और मुझे पक्का विश्वास है कि देश की जनता ने हमें जो जनादेश दिया है हम भारत की अर्थ बवस्ता को विश्व के टॉप तीन में पहुचा के रहे हैं मैं जानता हूँ हादर ने सवापती जी यहां कुछ ऐसे विद्वान है जो यह मानते हैं कि इसमें क्या है यह तो होने ही वाला है यह तो अपने अब तीसे नंबर पर पहुंचने वाली है यह तो अपने अब हो ही जाएगा ऐसे विद्वान है अब यह लोग ऐसे हैं जिनोंने अटो पाइलोट मोड पर सरकार चलाने का या तो रिमोट पाइलोट पर सरकार चलाने का उनको आदी है इसलिए वो कुछ करने धरने में विस्वाब नहीं करते हैं वो कुछ करने धरने में विस्वाब नहीं करते हैं वो इंकजार करना जानते हैं लेकिन हम परिश्रम में कोई कमी नहीं रहते हैं आने वाले वर्षों में पिछले दस वर्षों में हमने जो किया है उसको गती भी बढ़ाएंगे उसका विस्तार भी बढ़ाएंगे और गहराई भी होगी और जाई भी होगी और हम इस संक्रक को पुरा करने है आदर्निय सभापती जी चुनाव के दर्मियान में देश वाच्छों को कहता था कि जो दस साल हमने काम किया है हमारे जो सपने और संकल्प है उसके हिसाब से तो यह एपेटाइजर है में कोर्थ तो अभी शुरू हुआ आदर्निय सभापती जी आने वाले पांच साल मूल सुमिधाओं के सेटुरेशन के और हम एक सामान्य नागरी की जो रोजबरा की जिन्दगी की आवशक्ताएं होती है एक गरिमा पूर्ण जीवन जीने के लिए जिन व्यवस्ताओं के जिन सुविधाओं के जिस प्रकार के गवर्नन्स की आवशक्ताएं होती है हम इन मुल्भूत्स विधाओं के सेटुरेशन का यूग के रुपने उसको परिवर्ति करना चाहते हैं आधनिय सभापती जी आने वाले पांच बर्स गरीबों के खिलाफ निर्णायत लड़ाई के हैं आने वाले पांच बर्स गरीबी के खिलाफ गरीबों की लड़ाई और मैं मानता हूँ गरीब जब गरीबी के खिलाफ लड़ाई के लिए एक सामर्त के साथ खड़ा हो जाता है गरीबों की गरीबी के खिलाफ में लड़ाई सभलता को फ्राप्त करती है और इसलिए आने वाले पांच साथ गरीबी के खिलाफ लड़ाई के मिरनायक बर्स है और ये देश गरीबी के खिलाफ लड़ाई में वीजई होकर के रहेगा ये पिछले गस साथ के अनुभाव के अधार पर मैं बहुत इस बात से कह सकता हूँ आदेने सभापती की जब देश दूनिया की तीसरी बड़ी इकानॉमी बनेगा तो इसका उलाव इसका प्रभाव जीवन के हरक्षेत्र पर पढ़ने वाला है विकास के विस्तार के अनेक अउसर उपलब तो होने वाले हैं और इसलिए जब हम दुनिया की तीसरी नंबर की इकानॉमी बनेगे तब भारत के हर्सकर पर सकारत्मक प्रभाव तो होगा लेकिन वैश्वित परिवेश में अभुद्पुर्व प्रभाव पैदा होने वाले हैं आदेनिया सभापती जी हम आने वाले कालखन में नए स्टार्ट अफ का नई कंप्रियों का वैश्विक उभार देख रहे हैं और मैं देख रहा हम जुद्प के आने वाले कालखन में हमारे टीर टू टीर थी शिटीज भी ग्रोथ एंग्जीन की भुमिका में देश्विक पर रहे हैं पारेली सभापती जी ये सप्याप दी टेक्नॉलोजी डिवन सप्याप दी और इसलिए हम कई नए सेक्टरस में नए फुट्प्रिंट्स भी अवस्चे उसे देखेंगे पादने सभापती जी आने वाले प्लाव साल में पब्लिक ट्रांस्पोर्ट में बहुत तेजी से बड़लाव आने वादा और इसका लाव भारत के कोटी कोटी जनों को जन्द से जन्द मिले उस दिशा में हम गंभीता से आगे बढ़ना चाहते हैं हमारे छोटे शहर जाए खेल जगब हो जाए शिक्षा जगब हो जाए इनोवेशन हो जाए पेटन की रिजिस्ट्री हो मैं साथ देज रहा हूं कि हमारे छोटे छोटे शोटे शहर होजारों कर ताजार मैंसे शहर भारत में एक विकास का नया इतिहाद गणने वादें हैं मैंने पहले भी कहा है कि भारत के विकास यात्रा में जारब प्रमुकुस्ताम है इसका सब्सक्राइब उनको अवसर एस बहुत बड़ी तापत देने वाले हैं आज़निय सबाब हगी थी हमारे देज के किसान अमारे देज के गरीव अमारे देज के मुआख अमारे देज की नारी शक्राइब शबुद रहुत हैं हमारा जो फुस्तस है उसको हमने प्रेखांकित किया है आदरीय सभापते में यहां भी कहीं साथ्जों ने खेती और किसानी को लेकर के अपने विचार रखे हैं और अनेक बाते सकारत्मन रुप से भी रखी है मैं किसानों को लेकर सब्सक्राइब करता हूं बीते दस वक्ते हमारी खेती हर प्रकार से लाबकारी हो किसान को लाबकारी हो उसका हमने हमारा धान केमी पिया है अनेक होज़ा उसको हमने काकर देने का प्रयास किया है जाएख हसल के लिए गण हो। जाता हमने की पिसानों को उखलक दो हो। आगकी कीमत उचीत हो। आगकारी है पहले की सारी मुशिबते दूर करते का पिसानों को सब्सक्राइब करो जाए एंस्पी पर खरीग की बांग हो हमने पुराने सारे रेकर्ण पोड़ करके जी जिसे बाजार तक हमने खिसानों के लिए हर गवस्ता को बहुत माइक्रो प्लानिंग के सांद मजबूती देने का भरपूर वर्सक प्रयास किया है और जबस्ता को हमने चाग चौबंद किया आदरियो चभापती जी पहले हमारे देश में छोटे किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड लोन पाना की करीड नौके बढ़ावक का बहुत मुश्किन सब्सक्राइब आज हमाने लीक्तियों के कारण किसान क्रेडिट कार्डे मिस्तार के कारण आदरिये सब्सक्राइब लिधने आदरिये सब्सक्राइब इस साथ के किसानी को एक व्यापक आप ses वह हमने किसान क्रेडिक कार्ड मश्रूप बाना तो और मच्वारों को किसान क्रेडिक कार्ड का हमने लाद मुहेड प्रया है हमने किसानों का एपी के काम लेड़ के बिस्टांकों अबीडन का बिया है हमने काम आदे में सब्सक्राण लाद में आपी कांग्रेश के कार्थान में, दस साल में, एक बार किसानों के कर्द माभी की बहुत दोल किते गए कर्द में अधिया और सम्क्राइश किया लिया और साथ हजार करोन की कर्द में, उत्ता इतना हला मचाया इतना हला मचाया गा और एक अनुमान था, उसके लाभाद थी, शरीड देश के तीन करोड किसान थी, सामाने गड़ी छोटे किसान का तो उसमें नामों निशान नहीं था, जिसको सबसे जरुवत थी, इसकी उनकी योजना में कोई परवान नहीं थी और उन तक कोई लाभ पहुँच भी नहीं पाया था लेकिन आदर्य सभापती जी, जब किसान कल्यान हमारी सरकार के रदय में केंद्र में हो, तो मीदिया कैसी बनती है, कल्यान कैसे होता है, लाभ कैसे पहुँचता है, उसका मैज सदन को उदहार देना चाहता। आदर्य सभापती जी, हमने प्रदान मंत्री किसान संबान योजना चलाई, और प्लियें किसान संबान योजना का लाभ, इस पॉन्डेक्ट इस नहीं अप्रोप्रियेट, आइस दस करोर किसानों को हुआ है, आट से छे सांड में, इस गन्रेशन आइड प्लिए प्लीज त किसानों को देख चुके हैं आधनियत सभापती जी देख रहा है जूट खालाने वालों की सत्य सुनने की ताकत भी नहीं हो दी जिनका सत्य से मुकामला करना इस टेलिये जिनके हौसले नहीं है वो बैठ करके इतनी चर्चा के बार उन्हाने उठाए हुए सवालों के जवाब भी सुनने की हिम्मत नहीं है इन्होंने ये अपर हाउस को अपमानित कर रहे हैं इस अपर हाउस की महान परंपरा को अपमानित कर रहे हैं आदरियत सभापती जी देश की जनता ने हर प्रकार जो उनको इतना पराजीत कर दिया है कि अब उनके पास गली महले में चीखने के सिवाई कुछ बचा नहीं है मारे भाजी हो हला और मादान छोड़के भाग जाना यहीं उनके नसीब में लिखा हुआ मान्ये सदेशगन अत्यंत दर्दनाख राजस सभा के भीतर यहां पर होता हुआ दिखाई दिया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से यहां पर एक एक बात का जवाब दिया जा रहा था साशन तीसरे निरंतर लगातार का आलमी है चैदर्शक के बाद मैंने चर्चा की और मैंने अनुरोद किया कि परतिपक्ष के नेता को बिना बे रोग टोग बोलने का सुभसर दिया आज वो सदन छोड़ कर नहीं गए हैं मरियादा छोड़ कर गए हैं आज उन्होंने मुझे पीट नहीं दिखाई है भारत के सुभधान को पीट दिखाई है आज उन्होंने मेरा अनादर और आपका अनादर नहीं किया है उस सपत का अनादर किया है जो सुभधान के तैतली है भारत के सुभधान की इस से बड़ी अपमानित बात नहीं हो सकता ऐसा कैसे हो सकता है house of elders the upper house हमें देश का माद दुर्शन करना है मैं उनके आच्रन की बर्षना करता हूँ देश के 140 क्रोड लोग इसे हाथ होंगे सदन का मत्रव है सत्ता पक्ष की बात सुनो जब आपने अपनी पूरी बात कह दी मान ये सदशेगन आप सब जानते हैं कल देर रात तक चर्चा रखी गई हर सदशेगों मौका जिया गया it is an occasion where they have challenged Indian constitution they have out-traced the spirit of Indian constitution they have disregarded the oath they have undertaken मैं इस कुर्ची पर बैठ करके इतना दुख्य हूं कि भारत के सुईधान का इतना बड़ा अपमान इतना बड़ा मजाक भारत का सुईधान हाथ में रखने की किताब नहीं है जीने की किताब है मैं आशा करता हूं कि वो आत्चिंतन करेंगे मंतन करेंगे अपने दिल को टटो लेंगे और करते भी पर आएंगे मानने प्रधान मंत्री जी आदेलिया सभापती जी आपकी वेदना मैं समझ सकता हूं 140 करोर देश वाचियों ने जो निन्ने दिया है जो जनादेश दिया है इसे ये पचा नहीं पा रहे है और कल उनकी सारी हरकत है फेल हो गई तो आज उनका वो लड़ाई लड़ने का भी होसला नहीं था और इसलिए उम्मैदान छोड़कर के भाग गए है आदरिये सभापती जी मैं तो करतब्य से बंदा गुआ हूं और नहीं मैं यहां कोई डिबेट पे स्कोर करने के लिए आया मैं तो देश का सेवक हूं देश वाचों को तरह हिसाब देश की जनता को मेरे पल-पल का हिसाब देना मैं उसे अपना करतब मानता आदरिये सभापती जी वैस्वीक परिसितियां ऐसी पैदा हुई कि फर्टिलाइजर के लिए बहुत बड़ा संकट पैदा हुआ हमने देश के किसान को मुसिबत पर नहीं आ रहे दिया और हमने करीब करीब बारा लाग करोड रुपिया फर्टिलाइजर में सबसीड़ी दिये और जो भारत के अजादी के इत्यास में सर्वाथिक है और उसी का प्रणाव है कि हमारे किसान को फर्टिलाइजर का इतना बड़ा बोच उस तक हमने जाने नहीं दिया सरकार ने अपने कंदे पर उसको उठा लिया है आदे ने सभापती की हमने MSP में भी रिकार्ड बढ़ोत्री की है इतना ही नहीं खरीद के भी रिकार्ड बनाए पहले MSP की गोशन होती थी लेकिन किसानों से कुछ भी लिया नहीं जाता था बाते बताई जाती थी पहले की तुल्दा में अनेक गुना ज्यादा खरीदी करकर के हमने किसानों को सामर्थवान बनाने का प्यास थी अधरे सभापती जी दस वर्सों में हमने कॉंगरे सरकार के तुल्दा में धान और गेहूं किसानों तक धाई गुना अधिक पैसा पहुंचाया है और हम आने वाले पांच साल सिर्फ इसी का इंक्रिमेंटल बृद्धी करके रुकना नहीं चाहते हैं हम नहीं ने खेत्रों को उन कठिनायों का अध्यन करके उसकी मुक्ति के लिए प्रयास कर रहे हैं और इसलिए आध्यरिज हमापते जी अन्न भंदारन का विश्व का सबसे बड़ा भियान हमने हाथ लिया है और लाखों की ताइदार में विकेंद्रित ववस्ता के तहट अन्न भंदारनों की रचना करने की दिसा में काम चल पड़ा है फल और सब्जी एक ऐसा शेत्र है हम चाहते हैं किसान उस तरफ मुड़े और उसके बंदारन के लिए भी एक व्यापक इंफ्रास्रक्र की दिशा में हम काम कर रहे हैं आधरिये सभापती जी सबका साथ सबका विकास इस मूल मंत्र को लेकर के हमने देश सेवा की हमारी यात्रा को निरंतर विस्तार देने का प्यास किया है देश वाज्यों को गरिमा प्रून जीवन देना यह हमारी प्रात्विक ता रही है आज़ाजी के बाद अनेक दसों को तक जिनको कभी पूछा नहीं गया आज मेरी सरकार उनको पूछती तो हैं उनको पूजती भी है हमारे दिव्यांग भाई भेनों के साथ हमने मिशन बोड में उनकी कठिनाईयों को समझ करके माइक्रो लेवल पर उसको एड्रेस करने का प्रयास किया है और व्यवस्ताएं विक्सित किनने का प्रयास किया है ताकि वे गरिमा पूर्ण जीवन जी सकें और कम से कम किसी का सहारा उनको लेना पड़े इस दिशा में हमने काम किया है हादरी सभापती थी हमारे समाज में किसे ने किसी कारण बस एक उपेक्षित वर्ग यहने एक प्रकार चे समाज में बार बार हर्दूत होने वाला वर्ग वो ट्रांसजेंडर वर्ग है हमारी सरकार ने ट्रांसजेंडर साथियों के लिए कानून बनाने का काम किया है और जब पस्यम की दुनिया के लोग ये सुनते हैं तो उनको भी गर्व होता जब भारत इसना प्रोग्रेसिव है भारत के तरफ बढ़े गर्वी की नजरे से देखा जाता है हमने उनको मुक्ष धहरा में लाने का प्रयास शुरू किया है आपने देखा होगा पदमा एवार्ड में भी ट्रांस जर्णर को अवसर देने में हमारी सरकार आगया अधरनी सभावत देगे हमारे गुमंत जनजातिय समुदाय हमारे गुमंत साथी हमारे बंजारा पविवार उनके लिए एक अलग कल्यान बौर्ड बनाया है ताकि उनकी आवश्रक्ताओं को हम एड्रेस कर सकें और उनको भी एक स्थाई सुरक्षीत और संभावनाव वाला जीवन प्राप्त हो उस दिशा में हम काम कर रहे हैं आदर ये सभापती जी हम एक शब्द लगातार सुनते आए हैं पिवी टी जी पिवी टी जी पिवी टी जी हमारे जनजातिये समुह में ये सबसे पीछे रहा हुआ है और आजहादी के इतने सालों के बाद भी जिन्यों ने उनको नीकर से देखा वो का पता चलता है कि कैसी हालत में जीते हैं उनकी तरब किसी नहीं नहीं देखा हमने एक विशेश विवस्ता की है और पी एम जन्मन योजनाव के आता है चोपीस हजार करोड ये समुदा बिखरा हुआ है छोटी संग्या में बोड की उनकी ताकत नहीं है और यहां देख की परंपर ऐसी जिसकी वोड की ताकत है उसी की चिंता करना लेकिन समाज के ऐसे अती पिशड़े लोगों की कोछ चिंता नहीं करता है हमने वो चिंता की है क्योंकि हम वोड की राजनी की करता है हम विकास की राजनी की करता है आदेरे सभापती जी हमारे देश में पारंपारिक पारिवारिक कौशल लिया भारत की विकास यात्रा का और व्यवस्था का एक अंग रहा है जो हमारा विश्वकर्मा समूह है जिनके पास परंपरागत उसे हुनर है और जो समाय की आवश्क्ताओं को पूरी करना है लेकिन उनको कभी अड्रेस ने किया हमने करीब करीब तेरां हजार करोड रुपे की होजना से विश्वकर्मा समूधाय को आधूरिक्ता की तरफ ले जाना उनके अंदर पोफेश्नलिजम आई पादर नी सभापती जी गरीबों के नाम पर बैंकों का राष्ट्यकन तो क्यार दिय गया था लेकिन मेरे रहडी पट्री वालों को कभी बैंक के दरवाजे तक देखने की हिम्मत नहीं होती थी हालत थी पहली बार देश में पी-म स्वनीदी योजना के तहद रहडी पट्री वालों की चिंता की विए और आज वो प्याज के कुचक्र से भार आकर के अपने प और बैंक वाले भी खुश हैं लेने वाले भी खुश हैं और जो कल फुट पात पर एड़ी बैठता था आज एक छोटी दुकान दिशा में बनाने की दिशा में आगे बट रहा है जो पहले खुद नदूरी करता था आज एकाद्दों को रोजगार देने की दिशा में काम क कारण है कि गरीब हो गलीद हो पीछड़े हो आदिवासी हो मैला हम उन्होंने हमारा भारी समर्थन किया है आदेनिया सर्भापती जी हम विमें लेट डेवलप्मेंट की बात करते हैं दुनिया के प्रगतिशिल देशों के लिए भी विमें डेवलप्मेंट तो बहुत स्वाभावी स्विकार करते हैं लेकिन विमें लेट डेवलप्मेंट की बात करते हैं तो उनके भी उत्सा में थोड़ी कमी नजर आती है ऐसे समय भारत ने नारा नहीं निश्टा के साथ वि अधिला ससक्विकरण का लाब आज दिख रहा है हरक्षेत्र में दिख रहा है और भारत की विकास यात्रा में वो कॉंट्यूबूट कर रहा है मैं आदेनिये सांसत सुधामूर्ती जी का अभार व्यक्त करता हूं कि कल उन्होंने चर्चा में महलाओं के आरोग्य के वीशे आज रहे के लिए और उसका महात्म है क्या है उसकी आवश्रक्त क्या है उसकार बड़े विस्तार से उन्होंने कहा था और आप उन्होंने एक बात है ये बड़ी इमॉशनल बताई थी कि मा अगर चलिय गए तो उसका कोई उपाई नहीं होता फिर नहीं मिल सकती ये भी अवात मत्पातों नहीं बताया था में विमेन हेल्थ, सैनिटेशन, वैलनेश पर हमने दस वर्सों में एक प्राइरिटी सेक्टर के लिए आपके काम किया है, आदरनी सभापती जी, टॉयलेट हो, सैनिटरी पैड्स हो, गैस कनेक्शन हो, प्रेगनेंसिं के दोरान वैक्शने पैड़ा हमारे देश की माताओं बहनों को मिला है, आदरनी सभापती जी, आरोग्य के साथ साथ महिलाए आत्म निर्भर बने, उस दिशा में भी हम लगातार काम कर रहे हैं, बीदे वर्षों में हमने जो चार करोर घर बनाए हैं, उस में से ज्यादातर घर, हमने महिलाओं के नाम पर रहे हैं, बैंकों में खाते खुलने से, मुद्रा और सुकन्या समरुद्धी जैसी योजना से, आर्थिक फैसलोब हैं, महिलाओं की भुमी का भी बड़ी हैं, भागीदारी भी बड़ी हैं, और एक प्रकार से, वो परिवार में भी अब निर्णे प्रक्रिया का हिस्सा बढ़ने लगी हैं, आर्थिने सभावती की, विमें सेल्फ हेल्फ ग्रूप्स, उससे जुड़ी दस करोड बहने, उनका आत्मवास्वास तो बढ़ाई बढ़ा हैं, उनकी आई भी बढ़ी हैं, अभी तक, एक करोड बहने, जो ये सेल्फ हेल्फ ग्रूप में काम करती हैं, छोटा-छोटा गाउं में कारोबार करती हैं, मिल करके करती हैं, किसी गाउंवालों की भी नजर नहीं जाती हैं उनकी प्राव, आज मैं बड़े गर्व से कह सकता हूं, उनी में से, एक करोड बहने लखपती दीदी अगे, और हम आने वाले समय में ये आखणा तीन करोड बहनों को लखपती दीदा जिवानाने की दिशा में बढा रहे हैं, अधरिये सभावती जी, सरकार का प्रयास है कि हर नए सेक्टर को हमारी महिलाएं लीड करें, को अधवाई करें, उद्धिशा में हम प्रयास कर रहे हैं, नई टेक्नलोजी आती है, लेकिन महिलाओं के नसीब बहुत बहुत आखिर में आती है, हमारी कोशिश हैं कि नई टेक्नलोजी का पहला आउसर हमारी महिलाओं के हाथ लगें, और वे इसको बढ़ाएं और इसी के तहर नमो ड्रॉन दीदी ये अभियान बहुत सफ़त दापुरवग आगे बढ़ा है, और आज गाओं में किसानों को बदद करने का टेक्नलोजी के मार्दम से काम गाओं की हमारी महिलाओं करी और मैं जब उनसे बात कर रहा तो मुझे कह रही हैं, अरे साब, अम्रों को भी साइकल भी नहीं चलाना जानते हैं, आपने हमें पाइलट बना दिया है, और पुरा गाम हमें पाइलट दीदी के नाम से जानने लिए हैं, और इस करीमा पुर्ण ब्रात उनके जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत बड़ी ताकत बन जाता है, एक बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स बन जाता है, आदर्णिय, सभापती जी, देश का दुर्भाग्य है, कैसे संवेदन सिल मामलों में भी राजनीती जब होती है, तब तेश माचियों को और विशेश कर महलाओं को अकल पर पीड़ा होती है, ये जो महलाओं के साथ होते हैं अत्याचार में, बिपश्णा जो सिलेक्टिव रविया है, ये सिलेक्टिव रविया बहुती चिंका जनागा है, आदेने सभापती जी, मैं आपके माधिम से देश को बताना चाहता हूँ, मैं किसी राज्य के खिलाप नहीं बोल रहा हूँ, नहीं मैं को राजनीती स्कोर करने के लिए बोल रहा हूँ, लेकिन कुछ समय पहले मैंने बंगाल से आई कुछ तश्वीरों को सोशल मीडिया पे वीडियो देखा, एक महिला को महां सरे आम शड़क पर पीटा जाए, वो बहन चीख रही है, लेकि महां खड़े हुए कोई उसकी मदद के लिए नहीं आ रहा है, वीडियो बनाने में लगे हुए है, और जो कटना संदेश खली में हुई, जिसके तस्वीरे रौंग के खड़े करने वाली है, लेकिन बड़े बड़े दिगज मैं सुन रहा हूं कल से, इसके लिए पीड़ा उनके शब्दों में भी नहीं जलक रही है, इससे बड़ा सर्भिंद्गी का दुखत चित्र क्या हो सकता है, और जो अपने आप को बहुत बड़े प्रगति सिल नारी नेता मामते हैं, वो भी मुँपे ताले लगा करके बैड़ गये हैं, क्योंकि समंद उनके राजलीतिक जीवन से जूड़े किसी दल से हैं या उस राज्य से हैं, और इसलिए आप महिलाओं पर हो रही पीड़ा को चुप चाप हो जाएं, अधरिये सभापती जी, मैं समझता हूँ कि, जिस पकार से दिगज़ लोग भी ऐसी बातों को नजर अंदाज करते हैं, तब देश को तो पिड़ा होती हैं, मारी माता और बहनों को ज़्यादा पिड़ा होती हैं, अधरिये सभापती जी, राजनीति इतनी सिलेक्टिव हो, और जहां उनकी राजनीति को अनुकुल नहीं होता है, तो उनको साप सूंग जाता है, यह बहुत चिन्ता का विशा है, अधरिये सभापती जी, भारत की जनता ने तीसरी बहार, पूनर बहुमत की स्थीर सरकार चुनकर, देश में तो स्थीरता और निरंतरता को तो आदेश दिया ही है, लेकिन इस चुनाओं के नतीजों ने, विश्व को आस्वस्ट किया है, अधरिये सभापती जी, और इस नतीजों के कारण, भारत विश्व भर के निवशों के लिए, एक बहुत बड़ा आकर्षन का केंद्र बंद करके उबर रहा है, इप्स और बट्स का समय पुरा हो चुका, और भारत में विदेश का निवेश, भारत के नभजवानों के लिए रोजगार के नए आवसाल ले क्या आता है, भारत के युवाओं की टैलेंट को विश्व के मंच पर ले जाने का एक आवसाल बन जाता है, अधरिये सभापती जी, अधरिये सभापती जी, आपने मुझे भी एक मुका दिया है, जो मेरे से पहले एक चेर्मन को ही मिला है, और आप से इंस्परेशन लेकर आप देखिये टेबल के ओपर, हमने पुर्षूं का वन थर्ड रिजर्वेशन कर दिया है, अधरिये सभापती जी, वेश्वीक अर्थ वबस्ताओं में संतुलन जो चाहते हैं, उनका भारत का यस विजये, उनके लिए एक बहुत बड़ी नई आशा लेकर कर आया है, आज विश्व पारदर्शिता पर बरोसा करती है, और भारत उसके लिए एक बहुत इस्रेश्ट भूमी के रुपे उभर रहा है, अधरिये जबापती जी, इस चुनाव नतीजों से, जो केपिटल मार्केट है, उसमें तो उचाल नजर आहीं रहा है, लेकिन दुनिया में भी, बहुत बड़ा उमंग और आनंद का माहोल है, तो मैं आपने ब्यक्तिकर लेकिन इस बीच, हमारे कॉंगरेस के लोग भी खुशी में मगन है, मैं समझ नहीं पाता हूँ कि ये खुशी का कारण क्या है, और इस पर कई सवाल है, क्या ये खुशी हार की हैट्रिक पर है, क्या ये खुशी नर्वस नैंटी के शिकार होने पर है, क्या ये खुशी एक और असफ़ल लॉंच की है, हादनिय सभापती जी, मैं देख रहा था, ये उत्साउमन से खरजे की खरगे जी भी, बड़े दजर आ रहे थे, लेकिन साइट खरगे जी ने उनकी पार्टी की बड़ी सिवा की है, क्योंकि जो ये पराजय का ठिक्रा जीन पर फुटना चाहिए था, उनको उन्होंने बचा लिया और खुद दिवार बरके खड़े हो गए, और कॉंग्रेस का रवईया इसा रहा है कि जब जब ऐसी परिस्तिती आती है, तो दलीद को पिछडे को ही ये मार जेलनी पड़ती हैं, और वो परिवार बच निकल जाता है, इसमें भी यही नज़रा रहा है, इन दोनों आपने देखा होगा, लोग सभा में स्पीकर के चुनाओ का मस्खला हुआ, उसमें भी पराज़तों ताई थे, लेकिन आगे किसको किया है, तो एक दलीद को बड़ीद चला रहे लिए खेल खेला हुनों ने, उनको मालूम था, कि वो पराज़त होने वाले हैं, लेकिन उनकी को आगे किया, राज़पती उपराज़पती पत के चुनाओ थे, तो 2022 में उन्होंने उपराज़पती पत के लिए सुशिर कुमार सुन्देजु को आगे किया, उनको मरवा दिया, दली तो मरें उनका कोछ जाता नहीं है, 2017 में हारता है थी, तो उन्होंने मिराकुमार को लगा दिया, पराज़े हुआ, उनको पराज़े जहलना पड़ा, कॉंग्रेस की SC, ST, OVC, ये विरोधी मानसिकता है, जिसके कारण ये पूर्वर राश्टपती, सिरी रामनात कोवी जी का अपमान करते रहे, इसी मानसिकते के कारण, देश की पहली आदिवासी महला राश्टपती को भी, उन्होंने अपमानित करना विरोध करने में कोई कमी नहीं दिगी, और एशे शब्दों का प्रोग्जा है, जो कोई नहीं कर सकता है, आदर्णी सवाबती जी, ये संसत, ये उच्च सदन, सार्थक वागद, विवाद, सववाद, और इस मनो मंखन में से, अमरत निकाल करके देश वाच्चो देने के लिए है, ये देश का सबसे बड़ा मंच माना जाएगा, लेकिन, जब मैंने, कई वरिष्ट निताओं की बाते सुनी, पिछले दो दिन में, सिर्फ मुझे ही नहीं पुरे देश को निराशा हुई है, यहाँ कहा गया, कि ये देश के इत्यास का पहला चुनाओ था, जिसका मुद्दा सम्मिधान की रक्षा था, मैं जरा, उन्हें याद कराना चाहता हूँ, क्या अब भी एक फिक नेरेटिव चलाते रहो गये क्या, क्या आप भूल गये, 1977 का चुनाओ, अख्वार बन थे, रेडियो बन थे, बोलना भी बन था, और ये की मुद्दे पर देश वासियों ने वोट किया था, लोग कंतर की पुनस थापना के लिए वोट किया था, सम्मिधान की रक्षा के लिए पुरे विश्म में, इससे बिड़ा कुनिक चुनाओ ने हुआ है, और भारत के लोगों की रगों में लोग तंतर किस पकार से जीवित है, वो 1977 के चुनाओ ने थिखाद लिए वोट के लिए विश्म में भुम्रा करें वो देश को, मैं मानता हूँ कि सम्मिधान की रक्षा का उस सबसे बड़ा चुनाओ था, और उस समय देश की विबेक बुद्धि ने सम्मिधान के रक्षा के लिए, उस समय सक्ताद पर बैटे हुए लोगों उखाड़ करके फैक दिया था, और इस बार, अगर सम्मिधान की रक्षा का चुनाओ था, तो देश वाद्षियों ने सम्मिधान की रक्षा के लिए हमें योग के पाया है, सम्मिधान की रक्षा के लिए देश वाद्षियों को हम पर भरोसा है, कहां अगर सम्विधान की रक्षा तो कोई कर सकता है तो यही लोग कर सकते हैं और देश वाद्शियों ने हमें जनादेश दिया है आदर ये सभावती जी जब खड़के यही बाते बोलते हैं तो ज़रा पीड़ा दायक लगता है क्योंकि इमर्जन्से के दोराओं सम्विधान पर जो जुल्म हुआ जो बुल्डोजर चलाया गया सम्विधान के उपर लोग तंत्र की धज्जियां उड़ा दी गई तब उसी दल के महतोपुनेता के रुपे बूर के साक्षी है फिर भी सदन को गुम रहा कर रहे हैं आदनिय सभापती जी आपाद काल को मैंने बहुत देखकट से देखा है करोरा लोगों को कल्पना भार की यातना ये दी गई है उनका जीना मुश्किल कर दिया गया था और जो संसद के अंदर होता था वो तो रेकॉर्ड पर है भारत के सम्विधान की बाते करने वालों को मैं पूछता हूँ जब आपने लोगसभा को सात सान चलाया था लोगसभा का कारकाल पौँट साल है वो कौन सा सम्विधान था जिसको ले कर कर आपने सात साल तक सत्ता की मौजली और लोगों उपर जुल्म करते रहे है और आप सम्विधान आम सेखाते हो आदर Japonे सभा पती जी दख जनों आर्टिकल्स पर यहने सम्विधान की आत्मा को छिन भी छिन करने का पाप इनी लोगे ने उस कालखन में किया था अड़तीसवां उननतालिसवां और बायालिसवा सम्विधान समसोदन और उस समसोदन मों यहने मीनी कॉंस्टिटुशन की रुप्र कहा जाता था यह सब क्या था आपके मुह में सम्विधान की रक्षा सब्द सोफा नहीं देता है यह पाप करकर क्या बैठे वी लोग हो इमर्देंसी में पिछली सरकार में दस साथ यह केमिनेट में ते खड़के जी क्या हुआ था प्रदान मंत्री सम्विधानी पद है प्रदान मंत्री के पद के उपर एने सी बैठ जाना यह कौंसे सम्विधान में से लाये थे व्यवस्ता किस सम्मिदान में से बनाया था आप लोगों आपने देश के पधान मंद्री पत की घरीमा को चकना चूर कर दिया था और रिमोट पाइलोट बन करके आप उसके बाते पर बैट गए थे कौन सा सम्मिदान आपको अनुमति देता है आदर्णिय सभापती जी जराई बताएं हमको वो कौन सा सम्मिदान है जो एक साउसक को केमिनेट के निर्णे को सार्मजरी गुरूप से फार देने का हक दे देता है कौन सा सम्मिदान था किस हैसियत से फणा गया था आदर्णिय सभापती जी हमारे देश में लिखीत रुप में प्रोटोकॉल की व्यवस्ता है राश्पति उप्राश्पति प्रदान मंत्री स्पीकर सब कैसे कहा होते हैं कोई मुझे बताएं किस सम्मिदान की बर्यादाओं को तार-तार करके प्रोटोकॉल में एक परिवार को प्राथफिक का कैसे दी जाती थी कौन सा सम्मिदान था सम्मिदानी पदों पर बैठे हुए लोगों बाद में एक परिवार के लोग पहले कौन सा सम्विधान की परियादा रखी ते आपने हैं और आज सम्विधान की बाते करते हैं सम्विधान लहराते हैं जय सम्विधान कहते हैं अरे आप लोग तो इंडिया इजी इंडिरा इंडिरा इजी इंडिया के नारे लगा करके जीए हो आपको सम्विधान की कोई आधर भाव कभी व्यक्त कर नहीं पाए हो। आधर्णिय सभापती जी मैं बहुत दंबिर्टा से कह रहा हूं कि देश में कॉंग्रेस सम्विधान की सबसे बड़ी विरोती है। उसके जहन में। आधर्णिय सभापती जी इस पूरी चर्टा के दर पे आए हूं को दोसो पांसो साथ की बाते करने का तो हक है। लेकि इमर्जेंसी की बात देखे लिए तो अरे बुदा बुदा पुरारा हो गया। क्यों आपके पाप कुराने हो जाते हैं तो खतम हो जाते हैं क्या। अरे सभापती जी इस हाउस पर कोशिश की कई। समिधान की बात करना है लेकिन इमर्जेंसी को कभी भी आने नहीं देना। ये चर्टा करने का उनोग है। लेकिन ये देश इनके साथ जो लोग बैटे हैं। उसमें भी बहुत लोग हैं जो इमर्जेंसी के भुगत भोगी रहे हैं। क्योंकि उनकी कुछ मजबूरिया होगी कि आज उनके साथ उनोंने बैटना पसंद किया है। मतलब अवसरवादिता का ये दूसरा नाम है। सम्विधान के प्रति समरपन का भाव होता तो ऐसा नहीं करते हैं। अधेडिया सभापती जी। आपात का सिर्व एक राजनितिक संकट नहीं था। लोग तंत्र सम्विधान के साथ साथ ये बहुत बड़ा मानिविय संकट भी था। अनेक लोगों को टॉर्चर किया गया था। अनेक लोग जेल में मुर्ति को शरण हुए थे। जैप्रकाद नाराण जी की खराब हुई कि भार आकर के वो कभी ठीक नहीं हो पाए। ये हाल उन्होंने कर दिया था। और प्रतार्णा सिर्व राजनिताओं कि नहीं है। आम आदमी को भी नहीं छोड़ा लगा था। सामान ने मादमी को भी नहीं हुए। और इनका इतने सारे जुल्म उसमें इनके लोग भी थे अंदर। उनके साथ ये जुल्म हुआ। लेकिन आज भूल है। आदरिने सभापत जी वो दिन ऐसे थे। कि चो कुछ लोग घर से निकले। कभी घर लोट करके भापिस नहीं आये। और पता तक नहीं चला। उनका शरीर कहा गया। यहां तक की घटना इगटी थे। अदरिने सभापत जी ये बहुत सी पार्टी यहां जो उनके साथ बैटी हैं। वो अलपसंखकों की आवाज होने के ज़र दावा करते हैं। बड़े जाजा चिला करके बोलते हैं। क्या कोई मुझफर नगर और तुकमान गेट वहाँ अलपसंखकों के साथ इमर्जनसे में क्या हुआ था। जरायाद करने की हिम्मत करते हैं क्या। बोलने की हिम्मत करते हैं क्या। अधर्णिय सभापती जी। और ये कॉंग्रेस को क्लीन चेट दे रहे हैं। कैसे देश्रुम को बापको ने करा। ये शर्मनाख है कैसी ताना सही को भी आज सही कहने वाले लोग हाथ में सम्मिधान की प्रत ले करके अपने काले कारनामों को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। अधनी सवावती जी। उस समय कई छोटे-छोटे राजनीतिक दल्क थे। ये मर्दिन से के खिलाब लड़ाए के मैदान में उतरे थे। और दिरे-दिरों ने अपनी जमीन बनाई थे। आज वो कॉंग्रेस का सहयोग कर रहे हैं। अर्मा ने कल लोगसाभा में कहा था। अब कॉंग्रेस का परजी भी यूग शुरू हुआ है। ये परजी भी कॉंग्रेस है। जहां वो खुद अकेले लड़े वहाओं का स्ट्राइट रेट शरम जरग है। और जहां किसी के सहारे किसी के कंदे पर बैठने का मौका मिला। वही पर से बच करके आये। देश की जनता ने आज भी कुछ फिकार नहीं किया है। वह किसी की आड में आये हैं। ये कॉंग्रेस परजी भी हैं। किसी और के कारण सहियों की दरों के बोड़ खा करके। वह जरा फली फुली ऐसा दिखता है। और कॉंग्रेस का परजीवी होने का कारण उनकी अपने कारणामस है। वह देश की जनता का विश्वात नहीं भी लिपता है। वह जोर तोड़ करके बचले का रास्ता खोज रहे है। जनता जनादन का विश्वात जितने के लिए इनके पास कुछ नहीं है। इसने फेक नेरेटिव के द्वारा फेक वीडियो के द्वारा देश को भमित करके गुम्रा करके अपने कारणामस करने के आदत है। अधर्निय सभाबती जी इस सदन में यह उच्छ सदन है। यहां विकास के वीजन पर चर्चा होना स्वाभाविक अपिक्षित है। लेकिन ब्रस्टाचार के घंबीर आरोपों से गिरी लोग, यह कॉंग्रिस वाले ब्रस्टाचारी बचाओ आंदोलन चलाने लग गए हैं। बे शर्मे के साथ, जिनको सजाएं मिली हैं ब्रस्टाचार में, इनके साथ तस्वीरे निकाले में को मजा आ रहा है। पहले यह लोग हम को पूछते थे, बाते तो बड़ी करते थे, ब्रस्टाचारियों पर कारवाई क्यों नहीं होती है। और जब प्रस्टाचारी जेल जा रहे हैं, तो हंगामा कर रहे हैं। क्या आप लोगों को जेल क्या पहुंच बेज रहे हो। हादरिने सभापती जी, यहाँ चर्चा के दोरां केंद्र की जाच एजंशियों पर आरोप लगाए गए है। जाच एजंशियों का इस सरकार दुरूप्यों कर रहे हैं, ऐसा कहा गया है। हादरिने सभापती जी, अब आप मुझे बताइए, ब्रस्टाचार करे आप, सराब गोटाला करे आप, बच्चों के क्लास के बनाने में गोटाला करे आप, पानी तक में गोटाला करे आप, आपकी शिकायत करे कॉंग्रेस, आपको कॉंट में गशीट करके ले जाए कॉंग्रेस, और अब कारे भाई हो, तो गाली दे मोदी कॉंग्रेस, और अपस में जरा साथी बन गई हैं लोग, और हिम्मत है, तो सदन मैं खड़ हो करके, जवाब मागो, कॉंग्रेस पार्टी से मैं आप वारों से कहता हूँ, कॉंग्रेस भी बताएं, कि आपने प्रेस कॉंफरेंस करके, आपके गोटालों के इतने सारे सबूत देश के सामने रखने थी, कॉंग्रेस ने प्रेस कांफरेंस कि थी इनी लोगों के खिलाप की थी आप यह पताएं कि यह जो उन्होंने सबूत प्रेस कांफरेंस करके सारी फाहिले बताई थी क्या वो सबूत सक्चे छे या जूठे थे दोनों एक दुजरों को खोल कर रख देंगे हादर निस हभापती जी मुझे विश्वास है ऐसी चीजों का जवाब देने की उनके नरहिम बत नहीं है हादर निस हभापती जी ये ऐसे लोग हैं जिनका डबल स्टांडर्ड है दोहरा रविया है और मैं देश को बार बार ये बात याद दिलाना चाहता हूँ ये कैसा दोगला पंचल रहा है ये लोग दिल्ली में एक मंच पर बैठ करके जांच एजन्सियों पर आरोप लगाते हैं बचसाचारियों को बचाने के रिए रेलियां करते हैं और केरला में उनके साजादे उनी के केरल के एक मुख्यमंतरी जो उनके गड़बंदर के साथ ही है उनको जेल बेजने की अपील करते हैं और भारत द्रकार को कहते हैं कि इस मुख्यमंतर को जेल बेजतो दिल्ली में EDCBI की कारवाई उस पर हाय तोबा करते हैं और बही लोग उसी एजिंसी से केरल के मुख्यमंत्र को जैल बेजने की बात करते हैं साजा दे तब लोगों के मिन में सवाल होता है कि इसमें भी दोगलापन है अधरिये सवापती जी च्छतिस गड़ में कॉंग्रेस सरकार के मुख्यमंत्री के साथ सराब गोटाला जुड़ा यही आप पार्टी वाले चीफ-चीफ करके कहते थे एक ED-CBI को लगा दो और इसमें मुख्यमंत्री को जैल में डाल दो खुल्याम कहते थे और ED यह काम कर इसके लिए गुजारिश करते थे उनको तब ED बहुत पारा लगता है फादर यह सभापती जी यह आज जो लोग जांच एजंशियों को बदनाम कर रहे हैं हला मचा रहे हैं मैं जरा उनकी याददास पर जोड़ डालना चाहिए मैं ऐसा उनका आगरे करता हूँ जांच एजंशियों का पहले दुरुप्यों कैसे होता था कैसे होता था कौन करता था मैं जरा बताला चाहता हूँ बैं कुछ बयान आपके सामने रखता हूँ यह पहला बयान है 2013 का बयान क्या है कॉंग्रेस से लड़ना आसान नहीं है जेल में डाल देगी सीबी आई पीछे लगा देगी कॉंग्रेस सीबी आई वह इंकम ट्रेस्ट का भवय दिखा करके समर्थन लेती है यह स्टेटमेंट किसका है यह बयान है स्वर्गिय मुलायम सिंग्जी का कॉंग्रेस एजन्सियों का कैसा दुरुक्यों करता है यह मुलायम सिंग्जी रेकारता है और यहां इस सदन के मानिय सदस्त राम गुपाल जी को मैं जर पूछना चाहता हूं कि राम गुपाल जी क्या नेता जी कभी जूट बोलते थे क्या नेता जी तो सच बोलते थे हादर निय सभाबते जी मैं राम गुपाल जी को यह भी का जर भतीजे को भी बताएं क्योंकि उनको भी याद दिला है कि राज नीती में कदम रखते ही भतीजे पर सीबी आई का फंदा लगाने वाले कौन थे जर याद दिला दे उनको पता चलेगा हादर निय सभाबते जी मैं एक और बयान परता था यह भी साल दोहजार तेरा का है दक कॉंग्रेज हैड यूज दू सीबी आई तो स्ट्राइक प्लिटिकल बार्गेंज विद मैनी पार्टीज और कौन कहते हैं उनके कॉम्रेड श्रिमान प्रकास करा जिने यह कहा हुआ ह दोहजार तेरा में कहा हुआ इजेंट्सों का कौन दूरुक्यों करता था एक और महत्वपुन स्टेट्मेंट में परता हुआ है और मैं याद दिलाना चाहते हो स्टेट्मेंट क्या है कि सीबी आई पींजने में बंद तोता है जो मालिक की आवाज में बोलता है यह किसी राजलितिक व्यक्ति का बयान नहीं है, ये हमारे देश की सुप्रिम कौर्ट ने UPS सरकार के समय कहा हुआ बयान है, एजंसियों का दुरुप्यों कौन करता था, इसके जीते जाकते सबूत आज मोजूद है, आदेने सभावती जी, ब्रस्टाचार के भिरुद्ध लड़ाई ये मेरे लिए चुनाव भारजित का तराजु नहीं है, मै चुनाव भारजित के लिए ब्रस्टाचार के लिए लड़ाई नहीं लट रहा हूँ, ये मेरा मिशन है, ये मेरा कंविक्शन है और मैं मानता हूं कि ब्रस्टाचार एक ऐसी दिमक है जिसने देश को खोखला कर दिया है इस देश को ब्रस्टाचार से मुक्ति दिलाने के लिए ब्रस्टाचार के प्रति सर्वामान्य मान्य के मन में नफ्रत पादा करने के लिए मैं जी जान से जुटा हुआ हूँ और मैं इस पवित्र कारे मानता हूँ 2014 में जब मुवारी सरकार बनी तो हमने दो बड़ी बाते कही थे एक हमने कहा था मेरी सरकार गरीबों को समर्पीत है और दूसरा ब्रस्टा चार पर काले धन पर कड़ा प्रहार मेरी सरकार करेगी यह मैंने 2014 में सारवजनिक रूप से कहा था इसी धे कुले करके एक दरब गरीबों के कल्यान के लिए विश्व की सबसे बड़ी कल्यान योजना हम चला रहे हैं ब्रस्टा चार के विरुत नए कानून नई व्यवस्ताएं नए तंत्र हम विक्सित कर रहे हैं हमने ब्रस्टा चार निवान अधिनियम 1988 उसमें संसोधन किया हमने काने धन के खिलाब एक नया कानून बनाया बेनामी संपत्य को लेकर हम नया कानून लेकर क्या रहे हैं इन कानूनों से ब्रस्ट अधिकारियों पर भी कारवाई हो गई हैं लेकिन लीकेज हटाने के लिए हमने सकारत मत गुष्ट से गर्वर्मेंट में बढ़ाव लाया हमने डाइवेल बेनिफिट ट्रांसफर पर बल दिया हमने डिजिटल टेकनॉलोजी का भरपूर उप्योग किया है और तभी आज हर लाभारती तक उसके हक का फाइदा तुरंट सीधा पहुँच रहा है एक नए पैसे का लिकेज नहीं होता है यह हमारी प्रस्टा जार के खिलाब गलाई का पहलू भी और जब सामाने नागरी को यह ववस्ताइं मिलती है तब उसका लोकतंत्र में भरोचा बढ़ता है उसको सरकार में अपना पन महसूस होता है और जब अपना पन महसूस होता ने तब तीसरी बार बैठने का मोका मिलता है आदरिय सभापती जी मैं नी संकोच गुरुप से कहना चाहता हूँ लाग लगबेट नहीं रखता हूँ और मैं देशवाद्शियों को भी कहना चाहता हूँ कि मैंने एजन्सियों को ब्रस्टाचार और ब्रस्टाचारियों पर कड़ो से कठोर कारेवाई करने लिए खूली छूट दे के रखी है सरकार कहीं पर भी टांग नहीं अड़ाएगी हाँ वो इमानदारी से काम करें इमानदारी के लिए काम करें ये मेरी सुचना है और आज़री ठभावती जी मैं फिर देश्वाशों को कहना चाहता हूँ कोई भी ब्रस्टाचारी कानून से बच करके नहीं निकलेगा ये मोदी की गारणटी है अधरनिय सभावती जी राश्पती जी ने अपने संबोधन में पेपर लीक को एक बड़ी समस्या बताया है मेरी अपेक्षा थी कि सारे दल गलियर राजनिती से उपर उठकर इस पर अपनी बात रखते हैं लेकिन दुर्भाग्य से इतना संबेदन सिल महत्पपोर मुद्दा भी मेरे देश के नवजमानों के भविश्य के साथ जुड़ा मुद्दा भी इन्होंने राजनिती के भेंट चड़ा दिया इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है मैं देश के नवजमानों को आस्वस्त करता हूँ कि आपको दोखा देने वालों को यह सरकार छोड़ने वाली नहीं है मेरे देश के नवजमानों के भविश्य के राज खिलवार करने वालों को सक्त से सक्त सजा मिलें इसके लिए एक के बाद एक एक्शन लिए जा रहे है साउसद में इन गड़बडियों के खलाब सक्त कानून भी हमने बनाया है हम पूरी सिस्टिम को मजबुति दे रहे हैं कि भविश्य में मेरे देश के नवजमानों को आशन का भरिस्तिति में भी रहना न पड़े पूरे विश्वास के साथ अपने सामर्थों को प्रदर्शित करें और अपने हक का प्राप्त करें इस बात को लेकर के हम काम कर रहे हैं आधनी सभापती जी यहां कुछ आरोप लगाने की फैशन है लेकिन कुछ आरोप ऐसे है उसके जवाब गटनाए खुद दे देती है और पत्तिक्ष को प्रमान की कोई ज़रूरत नहीं होती है जम्मु कश्मीर में हाल में हुए लोगस्वाज चुनाव में मतदान के यहां करें हैं वो पिछले चार दसक के रकोड को तोड़ने हुआ और इसको सिरफ कोई घर से गया बटन दबा के आया इतना नहीं है भारत के सम्विधान को स्विक्रुती देते हैं भारत के लोकदंत्र को स्विक्रुती देते हैं भारत के इलेक्षन कमिक्षन को स्विक्रुती देते हैं यह पहुत बड़ी संक्तित हैं आदारी समापती देश वासी जिस पल की प्रतिशा करते थे वो आज इतनी सहच सरलता के सामने दिख रही है आदारी समापती बित्यानेक दिशकों में बंद, हर्ताल, आतंकी धमकियां, इधर उधर बंधमाके की कोशिश हैं, एक प्रकार थे, लोग तंत्र पर ग्राण बनी हुई थे आज इत्पार लोगों ने समिधान पर अतूर्ट विश्वास रखते हुए, अपने भाग्य का फैसला दिया है, मैं जम्मु कश्मीर के मद्दाताओं को विशेश सुर्चे बदाई देता हूँ अधरी सभापती के जम्मु कश्मीर में आतंग मात से हमारी लडाई एक प्रकार से अंतीम दौर पर हैं, अंतीम चरण में, आतंग के बचे हुए डेटवर्क को भी हम सक्ती से नेस्त नाबूत करने के लिए पुरी व्युहरचा के साथ आगे बढ़ रहे हुए। बीते दस वर्सों में, पहले की तुलना में आतंग की घटनाओं में बहुत गिरावट आई है। अब पत्थर बाजी की खबरे भी, शायद ही किसी कौने में कात्बार आ जाए तो आ जाए। अब जम्मु कश्मीर में आतंग को और अलगाओ खत्म हो रहा है। और इस लगाई में जम्मु कश्मीर के नागरी हमारी मदद कर रहे हैं, नेत्रुत्व कर रहे हैं। ये सबसे जड़ा विश्वात पादा करने वाज़ाद है। आज बहाँ टुरियम नए रेकॉर्ड बना रहा है। निवेश बढ़ रहा है। आज जो नौर्थ इसको लेकर सवार उठाते हैं। उन्होंने नौर्थ इसको अपने हाल पर छोड़ के रखा था। क्योंकि उनकी जो चुनावी हिसाथ किताब होता है। नौर्थ इसके इतनी ही लोगसभागी सीटे हैं। क्या उससे राजनीती में फर्क परता है। कभी कोई परवाई नहीं की। उसे उनके नसीब पर छोड़ दिया था। हमने हम नौर्थ इसको अदेश के विकास का एक ससत्य इंजिन बनाने की और हमसाकत से लगे। नौर्थ इस्ट पुर्वी एशा के साथ ट्रेड, टूरिजम और कल्ट्रल कनेक्टिविटी उसका गेट में बन रहा है। और यह जो कहते हैं न 21वी सदी भारत की सदी उसमें यह इनिशेटिव बहुत बड़ा रोल प्ले करने वादा है। यह हमें स्विकार करना है। आदाइनिया सभापती जी हमने नौर्थ इस्ट में गत्व पांच वर्स में जो काम किया है। और अगर पुराने कॉंग्रेस के हिसाब से जाद उसको अगर तुलना कर दी जाए। हमने जितना काम पांच साल में किया है। इतना अगर उनको करना होता ना तो कम से कम 20 साल लग जाते एक फीड़ी और चली जाती है। हमने इतना तेजी से काम किया है। आज नौर्थ इसकी कनेक्टिविटी उसकी विकास का मुझभूत आधार है। उसको हमने प्राथ्पिक्ता दी है। और आज भुत्काल के सारे इंफ्राट्रेक्टर से कई गिना आगे हम निकल चुके हैं। और हमने उसको करके दिकाँ है। कि आधरे नें सभाप्रते हैं। नौर्थ इसकित में स्थाई शांती के लिए। दस वर्षों में अनेक प्रयास किये गए और निरंटर प्रयास किये यए। मिना रुके मिना ठके हर एक को विश्वास में लेते हुए में प्रयास किये गए और उसकी चर्चा कम हुई है देश में लेकिन परणाम भावती आशा प्यादा करने वाले निकले है राज्यों के बीच सिमा वबाद संगर्शों को जन्म देता रहा है और आजाजी से अप्ट खत्म कर सकते हैं एक के बाद एक एक एकोड करते करते जा रहा है रेकोर्डेड है शहरमति की रेकोर्ड है और उसके लिए जो सिमाओं में किसी को उदर जाना है किसी को यहां आना है कहीं देखा यहां बनाने कहीं देखा बहां वो सारे काम कर चुके हैं रादनिये सभावत कि इन्व इसकी पत्वड़ी सेवा है । हिन्शाë से जुडे संक्टन जो हत्यारवन गिरोथे जो वहाँ लड़ाई लड़ते रहते थे अं अर्डर्ग्राउंड रहे के लड़ाई लड़ते थे हर व्यवस्था को चु्षरौते देते हैं हर counter group को चुरावती देते थे खुन खराबा होता रहता था आज उनको साथ लेकर के स्थाई समझोते हो रहे हैं सस्तर सरंडर हो रहे हैं जो गंबीर गुणावा के अंदर हैं वो जेल जाने के लिए त्यार हो रहे हैं अदालत को फेश करने के लिए त्यार हो रहे हैं न्यायत तंत्र के प्रती भरोसा बढ़ना सम्विधान के प्रती भरोसा बढ़ना भारत के लोग तंत्र के प्रती भरोसा बढ़ना भारत के गवर्मेंट की रचना पे भरोसा करना ये इसमें से अनुभव होता है मणिपूर की स्थिती सामान्य करने के लिए सरकार निरंतर प्रयासरफ है वहाँ जो कुछ भी घटना है घटी ग्यारा हजार से ज़्यादा F.I.R. की गई है मणिपूर छोता साराज है ग्यारा हजार F.I.R. की गई है पांसो से जादा लोग एरेस्ट हुए है आदर ये सभापते जी इस बात को भी हमें स्विकार करना होगा कि मणिपूर में लगातार हिंसा की घटनाए कम होती जा रही है इसका मणिपूर के अधिकांस हिस्तों में आम दिनों की तरह स्कूल चल रहे है कॉलेज चल रहे हैं दब्तर और दूसरे संस्तान खूले रहे है अधिने सभापती की मणिपूर में भी जैसे देश के अन्य भागों में परिच्छाएं हुई वहाँ भी परिच्छाएं हुई है और बच्चों का अपनी विकांस यात्रा जारी रखी है अधिने सभापती केंद्रों और राजसर का सभी से बात्ती करके शांती के लिए स्वहार्द रास्ता खोलने के लिए लगातार प्रयास कर रही है छोटे छोटे इकायों से को जोड़ करके इन ताने बाने को गुंधना एक बहुत बड़ा काम है और शांती पुन तरीके से हो रहा है बीते समय में पहले की सरकारों ऐसा नहीं हुआ है ग्रह मंत्री स्वयम कई दिनों तक महां रहे है ग्रह राज मंत्री हपतों तक महां रहे है और बार बार महां जाकर के सम्वन्दिर लोकों को जोड़ने का प्रयास करते रहे है आदर्णिय सभापती की पोलिटिकल लीडर्शिप तो है ही लेकिन सरकार के सभी बरिष्ट अधिकारी जिसका जिसका इन काम से संबन्द है वे लगातार वहाँ फिजिकल जाते हैं लगातार वहाँ संपर्ग मेहते हैं और समध्षा के समाधान के लिए हर प्रकार से प्रयासों को बल दिया जा रहा है आधन्य सभापती जी इस समाए मनिपूर में बाढ़ का भी संकट चल रहा है और केंद्र सरकार राज सरकार से साथ मिल करके पूरा सहयोग कर रही है आज ही एंडियारेव की दो टीमें वहाँ पहुँची है रहने की प्राकृतिक मुसिबत में भी केंद्र और राज मिल करके मनिपूर की शिंता कर रहे है आधने सभापती जी हम सभी को राज नीती से उपर उट करके वहां की स्थित्य को सामान ने बनाने में सहयोग करना चाहिए यह हम सब का कर्तब भ्याए आधने सभावती जी जो भी तत्व मनिपूर की आग में घी डालने की कोशिश कर रहे हैं मैं उन्से आगाह करता हूँ कि यह हरकते बंद करें एक समय आएगा मनिपूर ही उनको रिजेक्ट करने वाला है ऐसे लोगों को आधने सभावती जी जो लोग मनिपूर के इतिहास को जानते हैं मनिपूर की घटना क्रब को जानते हैं उनको पता है कि वहां का सामाजिक संगर्ष का एक लंबा इतिहास रहा है उस संगर्ष की मानसिप्ता की जड़े बहुत गहरी है इसको कोई नकार नहीं सकता है और कॉंग्रेस के लोगें न भुले कि मनिपूर में इनी इस कार्मों से दस बार राष्टपदी शासन लगाना पड़ा है इतने छोटे से राज में दस बार प्रसेडेंशल डूल लगाना पड़ा है राष्पदी शासन लगाना पड़ा है कुछ तो मुसिबते होगी और यह हमारे कार्गर में नहीं हुआ है लेकिन फिर भी राजरिती फायदा उठाने के लिए वहाँ पर चिस प्रकार के हरकत है हो रही है और राष्पती जी आदर्णिय सभापती जी मैं सदन में देश वास्चों तो बेपतारा चाहता हूँ 1993 में मणीपुर में ऐसे ही घटनाओं का करम चला था और इतना तिवर चला था इतना व्यापक चला था वो पांच साल लगातार चला था तो ये सारा इतिहास समझ करके हमें बहुत समध्दारी के पूर्वक स्थीतियों को ठीक करने के लिए प्रयास करना है जो भी इसमें सैयोग देना चाहते है हरे का सैयोग भी हम लेना चाहते है लेकिन हम सामान्य स्थिती को बरकरार रखने में शांती लाने में भरपूर प्रियास कर रहे हैं आदेने सभापती जी कि मेरा सौभागी रहा है कि मैं प्रधान मंत्री प्रधान सेवक के रूप में हाँ आया उसके पहले लंबे अर्षे तक मुझे मुख्य मंत्री के रूप में सेवा करने का आउसर मिला था और इसके करण मैं अनुभव से सिखाओं कि फेडरलिजम का महत्मय क्या होता है और उसी में से कोपरिटिव फेडरलिजम और उसी में से कॉंपिटिटिव कोपरिटिव फेडरलिजम इन विचारों को मैं बल देता आया हूँ और इसी लिए जब G20 समीट हुई तो हम दिल्नी में कर सकते थे हम दिल्नी में बहुत बड़ा तामजाम के साथ मोदी की भावाई कर सकते थे हमने ऐसा नहीं किया हमने हर देश के हर राज्य के अंदर अलग-अलग कौने में G20 की महत्वपोर्ण कारिकम किये उस राज्य को जादा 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 पैश्मी प्रदिश्वामिले इसके लिए प्यास किया रहे उस राज्य का ब्रांडिंग हो वीश्व उस राज्य को जाने पहचाने उसके सामर्थों को जाने और उसकी विकास यात्रा के लिए खुद भी अपना रसी बज़वाई इस जिशा में हमने काम किया है क्योंकि हम जानते हैं कि फैटरलिजम के और रूप होते है अधर ने सभापती की जब कोवीड के खिलाब हम लड़ाई रगते थे जितनी बार मुख्यमंतियों के साथ संबाद हुआ है शायर हिंदुस्तान के आजाजी के इत्यास में इतने कम समय में इतनी बार नहीं हुआ है अधर नियस सभापती जी ये सदन एक प्रकार से राज्यों से जुड़ा हुआ सदन है और इसलिए राज्यों के विकास के कुछ फोकस हे रिया उसकी चर्चा इस सदन में करना मैं उच्चित मानता हूँ और मैं कुछ आगरा भी साजा करना चाहता हूँ आज हम एक ऐसी स्थिति में हैं जहां हम अगली क्रांती का नेत्रुत्व कर रहे हैं इसलिए सेमी कंड़क्टर्स और एलेक्ट्रोनिक मेनिफेक्रिंग जैसे सेक्टर्स में हर राज्यों ने बड़ी प्राक्पिकता से साथ अपनी नीत्या बनानी चाहिए योजनाओं लेकर के आगे आना चाहिए और मैं चाहता हूँ कि राज्यों के बीच विकास की स्पर्दा हो निवेश आकर्शन कने वाली नीतियों में स्पर्दा हो और वो भी गुड गवर्नन्स के माद्यम से हो सपस्ट नीतियों के माद्यम से हो मैं पक्का मानता हूँ कि आज जब विश्व भारत के दरवाजे पर दस तक दे रहा है तब हर राज्यों के लिए उसर है और जब ये राज्यों से जुड़ा हुआ सदन है तो मैं आगरह करूँगा राज्यों से कि आप आगे आए और विकास की यात्रा में आप भी उसका फाइदा उठाईए रोजगार सुजन में इस राज्यों के बीच परथा क्यों नहीं होनी चाहिए हरारे राज्य के उस नीती के काण उस राज्य में नौजवानों को इतना रोजगार मिला तो दूसरा राज्य कहा है तुम्हारे नीती में मैंने प्लस बन कर दिया तो मुझे ये फाइदा मिला रोजगार के लिए राज्यों के बीच परथा क्यों नहीं होनी चाहिए बहुत समझता हो कि ये देश के नौजवानों के भाग्यों को बदलने में बहुत काम आएगा आज नौर्दीश पर असम में सेमि कंडुक्टर पर तेज गती से काम चल रहा है और इससे असम नौर्दीश वहाँ के नौजवानों को बहुत भी फाइदा होने वाला है और साथ-साथ देश को भी फाइदा होने वाला है और नौर्दीश की धर्द कोगी एक राज्य सरकार जब aggressively जीतियों को ले करके आती हैं, तो उसका अब अधरिये सभावती जी, UN ने 2023 को year of millets के रुपे गोशित किया था, ये भारत की अपनी खुद की ताक्रत है millets, हमारे छोटे किशानों की ताक्रत है, और जहां कम पानी हैं, जहां सीचाई की सुविदाएं नहीं, वहां पर millets, जो की एक सुपर फूड है, मैं मानता हूँ कि राज्य इसके लिए आगे आए, अपने अपने राज्य के इस सुपर फूड को millets को ले करके, वैश्विक बजार में जाने की होज़ना बढ़ाएं, उसके कारण, दुनिया के हर टेबल पर हिंदुस्तान का millet होगा, डाइनिंग टेबल पर, और हिंदुस्तान के किसान के घर में, दुनिया से कमाने का अफसर प्रादा हो जाएगा, खारत के किसान के लिए सबूर्दी के नए द्वार खूल सकते हैं, मैं राज्यों से आगर करूँगा, कि आप आईए, आदनिया सभावती जी, दुनिया के लिए, nutrition market, इसका solution भी हमारे देश के millet में, यह super full है, और जहाँ पर nutrition की जिंता है, वहाँ पर हमारा millet बहुत बड़ा काम कर सकता है, हम उतार होगे के दुरस्टी से भी, वैश्यों मंच पर ले जाने के लि आदनिया सभावती जी, 21 फ्रस्यदी में, ease of living, यह सामान मानवी का हक है, और मैं चाहता हूँ कि राज्य सरकार अपने यहां के नीती, नीयम, व्यवस्ताएं उस प्रकार से विक्सित करें, ताकि सामान नागरी को ease of living का आउसर मिले, और इस सदन से राज्यों को अगर वो स उसको हमें कई सतरों पर नीचे ले जाना पड़ेगा, और इसलिए चाहे पंचायत हो, नगरपाली का हो, महानगरपाली का हो, तैसिल पंचायत हो, जिला परिशत हो, यह सारी काईों में, एक ही मिशन के साथ ब्रस्टाचार से मुक्ति का राज्य अगर विड़ा आधर्णिय सभापती जी, समय की मांग है, कि हमारे हाँ, एफिसेंसी, अब होती है, चलती है का जमाना चला गया है, 21 सदी में भारत को, अगर भारत की सदी की रूप में अपने आपको प्रस्थावित करना है, तो हमारे गवर्नेंस के मॉडल में, हमारे डिलिवरी के मॉड में, एफिसेंसी बहुत अनिवारी है, मैं आशा करता हूँ, कि सर्वीज की स्पीड बढ़ाने में, निर्नेओं की स्पीड बढ़ाने में, एफिसेंसी की दिशा में काम होगा, और जब इस प्रकार से काम होते हैं, तो टांस्परंसी भी आती हैं, इप्स एंड बर्द भी ही रहते हैं, और सामान ने मानवी के हकों की रक्षा भी होती हैं, और इस अफ लिविंग, इसका आहसास हर नागरी कर सकता है, आदनिय सभापती जी मेरा एक कन्विक्शन है, और मैं मानता हूँ, क्या समय की मांग है हमारे देश के नागरीकों के जीवन से, सरकार की दखल जितनी कम हो उस दिशा में हमने प्रयास करना चाहिए, रोज मरा की जिन्दिगी में सरकार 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 होती है, अब हम उस दिशा में जा रहे हैं तब, हाँ, जिनको सरकार की जरुख है, जिनके जीवन में सरकार की उप्योगी तो आवश्यक्ता है, उनके जीवन में सरकार का अभाव नहीं होना चाहिए लेकिन जो अपने बल्बूते पर जीवन को आगे बढ़ाना चाहते हैं सरकार का प्रभाव उनके रोकने का प्रयास न करें और इसलिए सरकार की दखल जितनी कम हो वैसी समाज और सरकार की व्यवस्ताओं को विक्सित करने के लिए मैं राज्यो से आगहर करता हूँ का आप आगे आएजिए आधनिये सभापती क्लाइमेट चेंज की कारा प्राकृतिक आप्दाओं की स्थिती बढ़ती जा रहे हैं और वो किसी को एक कौने में करने वाला काम नहीं होता है हमने सामोई कृपते मिल करके काम करना होगा राज्यों ने नहीं कारोगे की सेवा वो भी उतना ही महत्तों देना होगा और मैं मानता हूँ कि हमारे राज्यों में राज़निति की इच्छा शक्ते के साथ इन मुर्भूत कामों की दिशा में हमारे राज्ये जुरूर जुडएंगे हाधर शभापति जी के यह दसकर और यह सदी भारत की सभी है लेकिन भुद्गाल हमें कहता है कि अवसर तो पहले भी आये थे लेकिन हम अपने ही कारणों से अपने अवसरों को खो चुके थे अब हमें अवसर खोने की गल्ती नहीं करनी है हमें अवसरों को ढूंडना है हमें अवसरों को जकडना है और अवसरों के सहारे हमें अपने समकल्पों को सिद्ध करना है उस दिशा में जाने का इस से बड़ा कोई समय नहीं हो सकता है जो समय आज भारत के पास है एक सो चालिस करोर देश वास्चव के पास है विश्व के सबसे युवा आज़ादी वारे देश के पास है और इसको अपने जो देश हमारे साथ आजाग हुए थे वो हमसे आगे निकल चुके हैं बहुत तेजी से आगे निकल चुके हैं हम नहीं पहुत पास है हमें इस स्थि मेंahlenें रिफार穴 मैंगे जरूत नहीं है और रिफार्म करते थो खुर्त की सत्ता चली जाएगी ऐसे भईभीत रहने की जरूत नहीं है सत्ता को हथेया रखने की कोई आवश्यक्ता नहीं है जितनी भागीदारी बनेगी जितने इंद्रेडे की शक्ती सामान ने मानुई के हाथ जाएगी मैं सबता हूँ हम भी भले हम साइद लेट हुए हो लेगे हम उस अकांचाओं को पुर्ण करने में उस गती को प्राप्त कर सकते हैं और हम अपने संकल्पों की सिद्धी कर सकते हैं आदानी जभापते जी विक्सीद भारत का मिशन ये किसी व्यक्ती का मिशन नहीं है 140 करोर देश वाच्यों का किसी एक सरकार का मिशन नहीं है देश की सभी सरकारी काईयों का मिशन है और हम एक सुत्र में एक संकल्प के साथ मिल करके चलेंगे तो हम इन सपनों को साकार गर पाएंगे ऐसे हमारा पक्का विश्वास है अदानी सभापती जी मैं विश्व मंच पर जाता हूँ विश्व के अनेग लोगों से मिलता रहता हूँ और मैं आज अनुभव कर रहा हूँ कि पूरा विश्व निवेश के लिए तयार है और भारत हमकी पहली पसंद है हमारे राज्यों में निवेश आने बार उसका पहला द्वार तो राज्य ही होता है अगर राज्य जीतना जादा इस अफसर को जुटाएंगे मैं इसको मानता हूँ उस राज्य का भी विकास होगा आदर्यने सभापते जी जिन जिन बातों को हमारे मानने सदोस्व ने उठाया था उन सब को संकलित रूत में जानकारी देने का मैंने प्रयास किया है और आदर्यनी राज्य पति महोदाय ने जो अभी भाशन दिया जो हमारे लिए दिशान दिर्देश दिये है और देश के सामान ने मानमी के अंदर जो उन्होंने विस्वात पदा किया है इसके लिए मेरी तरफ से भी और इस सदन के तरफ से भी मेराश्ट पति जी का रदेश ने बहुत-बहुत आभार वेक्तर करते हैं तेरी वाणी को जाम देखा बहुत-बहुत बन्यवाद है है जान करते हैं आप इसके पनात्यव करदक में अ करता है तो तो बहुतिंगा में जात्यव वेक्तर है झाल झाल